ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है composting. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का अगला टॉपिक, that is composting. अब एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, जैसे वाटर वाले पार्ट के अंदर हमने safe water, problem habitation, sources of water, shallow well, deep well में डिफरेंस, सैनिटरी वेल, उसके बाद वाटर पॉल्यूशन, उसके indicators, disease of water, water borne disease, water wash disease, water based disease, फिर purification of water large scale और स्मॉल स्केल पे, फिर स्लो सैंड फिल्टर, उसके अंदर vital layer, rapid sand filter, दोनों के बीच में difference, methods of disinfection of water, chlorination, ozonation, membrane process, फिर household purification of water, steps of disinfection of well. उसके बाद हमने पढ़ा था कि भैया डबल पॉट मेथड क्या होती है, हॉरॉक्स अपरेटस क्या होता है, उसका न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था हमने। फिर हार्डनेस ऑफ वाटर किया था, वाटर क्वालिटी स्टैंडर्ड्स किया था, माइक्रोबायोलॉजिकल एस्पेक्ट्स देखे थे उसमें, रेडियोलॉजिकल एस्पेक्ट भी देखे थे। फिर हमने वाटर हार्वेस्टिंग किया था और स्विमिंग पूल सैनिटेशन किया था। ये सारी चीजें तो हमने वाटर वाले पार्ट में की। फिर हमने एयर वाले पार्ट में comfort zone, McArdle's maximum allowable sweat rate, air temperature, air humidity, cooling power of air, air pollution, उसके इंडिकेटर्स, मॉनिटरिंग और प्रिवेंशन किया था, और ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है और ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है ये भी देखा था। फिर ये एयर वाले पार्ट में हो गया। अब वेंटिलेशन वाले पार्ट में हमने वेंटिलेशन क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, प्लेनम वेंटिलेशन क्या होता है, ये सब देखा था। नॉइस के अंदर हमने नॉइस पॉल्यूशन पढ़ा था, रेडिएशन के अंदर हमने रेडिएशन हजार्ड्स पढ़ा था, लाइट के अंदर हमने लाइट, यूनिट्स ऑफ लाइट क्या होती है ये सब देखा था। ठीक, फिर आता था हाउसिंग। तो हाउसिंग में देखा था हाउसिंग स्टैंडर्ड्स ऑफ इंडिया क्या होता है अर्बन और रूरल पॉपुलेशन में, और हाउसिंग के अंदर ही हमने देखा था कि ओवर क्राउडिंग क्या होता है। ठीक, तो ये हो गया हाउसिंग। फिर आता है कि वेस्ट वाला पार्ट आया था, वेस्ट डिस्पोजल वाला। तो उसके अंदर सबसे पहला टॉपिक तो हमने वेस्ट डिस्पोजल ही देखा था कि कितने तरह के वेस्ट होते हैं, क्या क्या मेथड्स होती हैं। उसके बाद अगला टॉपिक जो आज हम डिस्कस करेंगे वो है composting. ठीक, तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आपको चैनल की प्लेलिस्ट खोलेंगे और प्लेलिस्ट के अंदर आप एनवायरमेंट एंड हेल्थ नाम की प्लेलिस्ट खोलेंगे तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ आपको मिल जाएंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, that is composting. अब भाई composting क्या होता है ये तो हमने पहले भी देख चुका है कि रिफ्यूज और नाइट सॉइल को एक साथ इंटीग्रेट करके जब डिस्पोज ऑफ करते हैं तो उसको कहते हैं composting. नाइट सॉइल या फिर स्लज का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इनफैक्ट इनका मतलब क्या होता है ये भी हमको पता है। स्लज का मतलब होता है वेस्ट वाटर जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है, नाइट सॉइल मतलब एक्सक्रीटा ही। और रिफ्यूज, रिफ्यूज भी हमने पढ़ा था कि सॉलिड वेस्ट होता है जो कि तीन तरह का होता है, एक होता है ऐश, एक होता है रबिश और एक होता है गार्बेज, है ना। तो ये तीन तरह के रिफ्यूज होते थे, ये भी हम पिछले टॉपिक में पढ़ चुके हैं। आप अगर चाहो तो चैनल की प्लेलिस्ट खोल के एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले प्लेलिस्ट खोलोगे तो वहां पे आपको वेस्ट डिस्पोजल वाला टॉपिक मिल जाएगा, उसके अंदर ये सारे टॉपिक्स हमने समझाए हैं। ठीक, तो composting क्या होती है? composting होती है कि जब रिफ्यूज और नाइट सॉइल या फिर स्लज को एक साथ मिला के उसको डिस्पोज ऑफ किया जाए। इनफैक्ट हमने composting को ऐसे भी याद किया था कि composting क्या होती है, composting is a combined posting of refuse और नाइट सॉइल। वो होती है ना भाई, तेरी मेरी पोस्टिंग एक ही जगह है, कंबाइंड पोस्टिंग है अपनी अपनी, यहाँ पे इस डिपार्टमेंट में पोस्टिंग लगी है। वैसे ही रिफ्यूज और नाइट सॉइल की जब कंबाइंड पोस्टिंग होती है तो उसको composting कहते हैं। ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। तो composting, अब भाई composting अच्छी होती है कि बुरी, एक बात तो समझ लो कि ये safe method of waste disposal तो नहीं होती है, मगर जो वहां की मिट्टी होती है उसकी क्वालिटी को बहुत अच्छा कर देती है, वहां की मिट्टी को बड़ा उपजाऊ कर देती है। तो मिट्टी के लिए तो बहुत अच्छी है composting method of waste disposal, मगर वैसे उतनी सेफ नहीं है। ठीक, तो इससे क्या समझ में आया, अगर किसी के पास काफी मात्रा में जमीन अवेलेबल है, उसके पास बहुत सारी जमीन है, तो ये बहुत अच्छी मेथड होती है सीवेज डिस्पोजल की। याद रखना यहाँ पे बहुत सारे शब्द हैं जिनके मतलब आपको पता होना चाहिए। सीवेज क्या होता है? वेस्ट वाटर जिसमें एक्सक्रीटा होता है। स्लज क्या होता है? वेस्ट वाटर जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है। रिफ्यूज क्या होता है? सॉलिड वेस्ट। नाइट सॉइल क्या होता है? एक्सक्रीटा। तो ये सारे कुछ कुछ वन लाइनर्स हैं जो आपको एमसीक्यू में आए थे, तो वो भी अपन ने डाल दिए। ठीक, अब composting कितनी तरह की होती है, तो मुख्यतः तो दो नाम याद रखने हैं आपको, दैट इज इंदौर मेथड और बैंगलोर मेथड। इनमें एक एक पॉइंट जरूर याद रखना कि इंदौर मेथड जो होती है उसमें एरोबिक प्रोसेस होती है, वो एरोबिक तरीके से वेस्ट का डिकम्पोजिशन होता है, जबकि बैंगलोर मेथड में एनारोबिक हॉट फर्मेंटेशन प्रोसेस होती है, एनारोबिक तरीके से वेस्ट का डिकम्पोज होता है। इसको याद कैसे किया था? याद है हमने पढ़ा था पिछले टॉपिक में कि बैंगलोर में क्या आ रहा है, ए और एन। तो ए और एन का मतलब क्या होता है? एनारोबिक। समझ गए? तो देखो बैंगलोर, बैंगलोर में क्या आ रहा है? ए और एन। तो ए और एन क्या होता है? ए और एन होता है एनारोबिक। तो ऐसे याद कर सकते हो कि बेंगलोर मेथड एनारोबिक प्रोसेस होती है, जबकि इंदौर मेथड एरोबिक प्रोसेस होती है। याद रहेगा? तो ऐसे याद कर सकते हो। ठीक, तो हमने ये देख लिया composting क्या होती है और आ, इसमें दो मेथड होती है, इंदौर मेथड और बेंगलोर मेथड, कौन सी एरोबिक कौन सी एनारोबिक, ये भी देख लिया। ठीक, तो ये हो गया आपका composting. उसके बाद आती है स्टेप्स कि भैया आप composting कर रहे हो, बेंगलोर मेथड भी आपने देख लिया, कैसे कैसे आप वेस्ट को डिस्पोज ऑफ करोगे। आपने ये तो बोल दिया कि भैया नाइट सॉइल और रिफ्यूज को एक साथ मिला के डिस्पोज ऑफ करते हैं, लेकिन क्या प्रक्रिया होती है। तो सबसे पहला काम, सबसे पहला काम तो एक ट्रेंच टाइप का खोदोगे, कुछ इस टाइप से आप लंबी सी एक तरह से कब्र टाइप की खोद दोगे इनके लिए, वेस्ट के लिए। तो तीन फीट गहरी होनी चाहिए, पांच फीट चौड़ी होनी चाहिए और पंद्रह फीट लंबी होनी चाहिए। यानी ये जो गहराई है ये करीब तीन फीट, ये जो चौड़ाई है ये करीब पांच फीट और कितनी लंबाई होनी चाहिए तो करीब पंद्रह फीट की लंबाई होनी चाहिए। तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि भैया three into five equals to fifteen, three five fifteen, तो तीन फीट डीप, पांच फीट ब्रॉड और पंद्रह फीट लॉन्ग। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि तीन फीट गहरी, पांच फीट चौड़ी और पंद्रह फीट लंबी, पूरी की पूरी ऐसा गड्ढा टाइप का आपको खोद देना है। ठीक, तो ये तो पहली स्टेप हो गई। अब क्या करते हैं, आपने पूरा खोद दिया, फिर आप सबसे नीचे वाली लेयर में डालोगे रिफ्यूज। रिफ्यूज को आपने डाला कितना, करीब छह इंच तक आपने रिफ्यूज को भरा नीचे से। ठीक है, उसके बाद आपने नाइट सॉइल डाला कितनी, करीब दो इंच की लेयर आपने नाइट सॉइल की डाली। तो यहाँ पे आपने पहले तीन, अगर आप यहाँ देखना चाहो तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले ये जो है दिख रहा है, आपने बोला कि भैया छह इंच, तो करीब छह इंच की हमने यहाँ पे पहली रिफ्यूज की लेयर डाल दी। उसके बाद करीब दो इंच की, ये देखो इसके ऊपर दिख रही ब्राउन कलर की, ये करीब दो इंच की हमने नाइट सॉइल डाल दी। ठीक है, तो ऐसे करते जाना है। फिर आपको करीब छह इंच की लेयर फिर से वही रिफ्यूज, रिफ्यूज में अब गार्बेज वगैरह भी हो सकता है। गार्बेज मतलब क्या होता था, जो किचन से वेस्ट निकलता था वो आपने डाल दिया। उसके बाद फिर से आपने क्या किया, दो इंच की आपने रिफ्यूज नाइट सॉइल डाल दी। उसके बाद फिर आपने क्या किया, छह इंच की करीब रिफ्यूज डाल दी। उसके बाद अब याद रखना एक चीज, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, कि अल्टरनेट लेयर आपने कितने प्रपोर्शन में डाली है, थ्री इज टू वन के प्रपोर्शन में आप रिफ्यूज और नाइट सॉइल को डालते रहते हो। ये थ्री इज टू वन का प्रपोर्शन आया कैसे, तो देखो ना, छह इंच की आपने क्या डाली थी, रिफ्यूज डाली थी, और दो इंच का आपने क्या डाला, करीब आपने दो इंच की नाइट सॉइल डाली, तो कितना हो गया प्रोपोर्शन? थ्री is to one का प्रोपोर्शन हो गया। समझ गए? तो थ्री is to one के प्रोपोर्शन में आपको alternate layers refuse night soil, refuse night soil डालना है। देखो यहाँ दिख रहा है, ये है रिफ्यूज, ये है नाइट सॉइल, फिर ये है रिफ्यूज, फिर ये है नाइट सॉइल, फिर ये है रिफ्यूज। कब तक डालना है आपको? देखो यहाँ आपने पहली स्टेप गड्ढा खोद दिया, दूसरी स्टेप आपने रिफ्यूज डाल दिया या यहाँ गार्बेज डाल दिया। अब इसके ऊपर आप नाइट सॉइल भी डालोगे, वो डालते हुए हमने दिखाया नहीं है, वो नहीं दिखाते। उसके बाद फिर ऐसी ऑल्टरनेट ऑल्टरनेट लेयर कब तक डालनी है? जब तक कि ऐसा हीप ग्राउंड से करीब एक फीट ऊपर तक नहीं आ जाता। ठीक है, आपने रिफ्यूज डाला, नाइट सॉइल, रिफ्यूज डाला, नाइट सॉइल, रिफ्यूज डाला, नाइट सॉइल, फिर रिफ्यूज, और तब तक डालना है जब तक एक फीट ऊपर ग्राउंड के आ गया, आ गया तो रुक जाओ। और याद रखना सबसे टॉप लेयर कौन सी होनी चाहिए? रिफ्यूज की। याद है सबसे पहली या लोअर मोस्ट लेयर कौन सी थी? वो भी रिफ्यूज थी, तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, टॉप मोस्ट और लोअर मोस्ट लेयर रिफ्यूज की होनी चाहिए, यानी सबसे ऊपर की और सबसे नीचे की दोनों ही रिफ्यूज होने चाहिए। ठीक है, तो टॉप मोस्ट और लोअर मोस्ट लेयर दोनों ही रिफ्यूज का होना चाहिए। अब भाई ग्राउंड से करीब एक फीट ऊपर तक जब आ गया तो इसके ऊपर क्या करना है आपको? उसके ऊपर आपको मिट्टी से पूरा का पूरा ढक देना है। ये देखो यहाँ पे मिट्टी से पूरा ढक दिया है, बस हो गया आपका। इतने ही सा तो खेल है, समझ गए? बहुत सिंपल है। क्या करना है सबसे पहली चीज कि भैया पहली स्टेप क्या है, तीन फीट गहरा, पांच फीट चौड़ा और पंद्रह फीट लंबा गड्ढा खोदो, ये पहली। फिर दूसरी स्टेप क्या है, दूसरी स्टेप में आपने आ, करीब छह इंच की रिफ्यूज डाला, उसके बाद एक इंच का नाइट, छह इंच की रिफ्यूज डाली, फिर दो इंच की नाइट सॉइल डाली, फिर छह इंच की रिफ्यूज डाली, फिर दो इंच की नाइट सॉइल डाली। लगभग ये आपकी हो गई दूसरी स्टेप। ये कब तक करना है? जब तक आपका एक फीट ग्राउंड के ऊपर तक ना आ जाए। सबसे टॉप मोस्ट लेयर कौन सी होगी? तो टॉप मोस्ट लेयर होगी आपकी रिफ्यूज की, जैसे कि लोअर मोस्ट लेयर भी रिफ्यूज की ही थी। ठीक, जब एक फीट ऊपर ग्राउंड से आ जाएगा तो आपको क्या करना है, आपको उसको मिट्टी से पूरा का पूरा ढक देना है। बस ये हो गई आपकी पूरी की पूरी स्टेप्स या मेथड की कैसे आपको पूरा का पूरा composting तैयार करना है या composting करना है। अब ये तो हमने समझ लिया अंदर क्या होता है, ये तो हमने पूरा का पूरा बना के तैयार कर दिया। अंदर क्या होगा, मैकेनिज्म क्या होता है। तो देखो जब ये पूरी चीज आपने तैयार कर ली तो सात दिन के अंदर क्या होगा ना, अंदर जब रिफ्यूज जो हमने डाला है, नाइट सॉइल जो हमने डाली है, ये जब डिकम्पोज होंगे, ये जब इनका नष्टीकरण होगा, ये जब डिकम्पोज होंगे तो इससे खूब सारी खूब सारी हीट जनरेट होगी।
हीट, गर्मी, खूब सारी गर्मी जनरेट होगी जब ये सड़ने लगेंगे, जब ये रिफ्यूज, नाइट सॉइल, इनमें बैक्टीरियाज वगैरह काम करने लगेंगे तो खूब सारा डिकम्पोज होगा। डिकम्पोज होगा तो खूब सारी गर्मी या हीट प्रोड्यूस होगी। तो ये जो हीट प्रोड्यूस होगी ना, ये उस रिफ्यूज, गार्बेज, नाइट सॉइल, उसमें जो पैथोजेंस और पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स हैं उनको निपटा देगी ये हीट। मतलब कि जो जीवाणु या कीटाणु हमारे रिफ्यूज में और नाइट सॉइल में थे, उनको ये जो खूब सारी गर्मी प्रोड्यूस होगी ना, ये गर्मी उन जीवाणु और कीटाणुओं को पूरी तरह से नष्ट कर देगी। समझ गए? तो ये हो गया पहले सात दिन में क्या होगा, गर्मी प्रोड्यूस होगी, गर्मी प्रोड्यूस होगी तो पैथोजेंस और पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म निपट जाएंगे। अब जो ऑर्गेनिक मैटर था हमारे रिफ्यूज और नाइट सॉइल में, वो ऑर्गेनिक मैटर बैक्टीरियाज जो प्रेजेंट होते हैं, वो बैक्टीरियाज उस ऑर्गेनिक मैटर को ब्रेक डाउन कर देते हैं और ब्रेक कर करके क्या बनाते हैं, एक ह्यूमस लाइक मटेरियल बना देते हैं। ह्यूमस लिखा है आपने, खाद, बस वो खाद ही तो बनती है। तो ये ऐसा ह्यूमस लाइक मटेरियल बन जाता है और इसी को कहते हैं हम कंपोस्ट। समझ गए? तो हुआ क्या, सबसे पहली चीज सात दिन के अंदर ही खूब सारी गर्मी प्रोड्यूस हुई। गर्मी प्रोड्यूस कैसे हुई? क्योंकि जो रिफ्यूज और नाइट सॉइल डिकम्पोज हुआ, आ, गर्मी प्रोड्यूस हुई और इसने रिफ्यूज और नाइट सॉइल को पूरी तरह से डिकम्पोज कर दिया और जो उसके अंदर पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म और पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म से उनको निपटा दिया। उसके बाद जो ऑर्गेनिक मैटर था उसको बैक्टीरियाज ने ब्रेक डाउन कर दिया और पूरे के पूरे जो हमने रिफ्यूज, नाइट सॉइल वगैरह मिलाई है ना, उसको ह्यूमस लाइक मटेरियल बना दिया, जिसको कि हम कहते हैं कंपोस्ट। ठीक, और छह महीने के अंदर ये पूरी प्रोसेस खत्म हो जाती है और छह महीने के अंत में हमको बढ़िया मैन्योर या खाद मिलती है। ये इस तरह से हमको खाद मिलती है जो कि हम जमीन पे इस्तेमाल कर सकते हैं। खाद का इस्तेमाल करते हैं ना हम खेती में, बगनी में, उसी को खाद या मैन्योर हम निकाल सकते हैं। ठीक, तो ये होती है आपकी पूरी की पूरी मैकेनिज्म कि सात दिन के अंदर हीट प्रोड्यूस हुई जिसने डिकम्पोज कर दिया नाइट सॉइल और रिफ्यूज को और पैथोजन और पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म को निपटा दिया। ऑर्गेनिक मैटर जो थे उनको ब्रेक डाउन कर दिया बैक्टीरियाज ने और humus like material, humus like material बना दिया जिसको कहते हैं कंपोस्ट। छह महीने के अंदर आपको पूरा का पूरा मैन्योर बन के मिल जाएगा जिसको कि आप खेती के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये होती है इसकी मैकेनिज्म। याद रखने वाली चीज क्या, कितना समय लगता है? करीब छह महीने लगते हैं। तो किसमें छह महीने? देखो ऐसे याद कर सकते हो, सी फॉर कंपोस्ट, और इसमें एक डंडी जोड़ दो तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो सी फॉर कंपोस्ट और एक डंडी जोड़ दो तो सिक्स, तो सिक्स महीने में कंपोस्ट आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब एक और सवाल उठता है कि इसके मुख्यतः बाय प्रोडक्ट्स कौन कौन से होते हैं composting के। तो मुख्यतः तीन चीजें इससे निकल के बाहर आती हैं, एक होती है कार्बन डाइऑक्साइड, एक होती है वाटर और एक होता है हीट। तो मुख्यतः से ये तीन चीजें निकल के आपको मिलती हैं। बाय प्रोडक्ट जो होता है that is carbon dioxide, heat और वाटर। तो ये जो हीट होती है ना, ये भी आपसे वाइवा में पूछा जाता है, ये हीट कितनी जनरेट होती है, तो करीब 60 डिग्री तक हीट जनरेट होती है। और ये करती क्या है, वही जो जीवाणु या कीटाणु जो हैं उनके जो अंडे हैं, लार्वा है या जो पैथोजेंस हैं, उन सबको पूरी तरह से नष्ट कर देती है ये हीट। तो वाइवा में पूछा जाता है कितनी हीट, तो 60 डिग्री। फिर वैसे याद कर सकते हो सी फॉर composting, इससे फिर वही सी से बन गया सिक्स, तो 60 डिग्री आपको हीट प्रोड्यूस होती है। जैसे सी से बन गया था सिक्स, तो सिक्स मंथ आपको लगते हैं। ठीक, तो ये हो गया प्रिंसिपल बाय प्रोडक्ट्स। तो ये सब होने के बाद अंततः आपको क्या मिलता है या एंड प्रोडक्ट क्या होता है composting का, तो एक बढ़िया खाद मिलती है जो कि आपको सॉइल या मिट्टी के को बहुत ज्यादा उपजाऊ बनाती है, और उसके अंदर, क्योंकि उसके अंदर नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स होते हैं। समझ गए? तो ये होती है आपकी पूरी की पूरी composting. आपने इसकी स्टेप्स को समझ लिया, इसके मैकेनिज्म को समझ लिया, इसके बाय प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट तो आपको अच्छी खासी खाद मिल रही है, उसके अलावा बाय प्रोडक्ट के तौर पे CO2, water और हीट निकलती है। हीट कितनी, तो करीब 60 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक, तो ये थी आपकी पूरी की पूरी composting, Bangalore method वगैरह। इसके अलावा एक छोटी सी चीज और याद रखना, that is कहते हैं इसको mechanicalcomposting. अब ये mechanicalcomposting क्या होती है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो mechanicalcomposting में सबसे पहले चीज क्या करते हैं हम, जो रिफ्यूज होता है ना हमारा, जो सॉलिड वेस्ट होता है, उससे हम जो सैल्वेजेबल मटेरियल होते हैं, यानी कि जिन चीजों को हम निकाल के अलग रख सकते हैं, जैसे कि हड्डियां हो गई उसमें, मेटल्स हो गए उसमें, कांच के टुकड़े वगैरह हो गए, इनको हम निकाल के अलग कर लेते हैं। ठीक है, जो भी सैल्वेजेबल मटेरियल है, जो भी आप निकाल के अलग कर सकते हो, उनको निकाल के आपने अलग कर लिया, पहली चीज। उसके बाद जो हमारा सॉलिड वेस्ट बचा उसको हम छोटे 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 टुकड़ों में मशीन की मदद से एकदम बारीक कर लेते हैं। तो इस तरह से एकदम रोटेटर में भेजते हैं, एकदम बारीक करके उनको एकदम दो इंच से भी छोटे छोटे हो जाते हैं, इस तरह से कर देते हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, सबसे पहले तो जो सैल्वेजेबल मटेरियल है उनको निकाल के अलग कर लिया। उसके बाद उनको छोटे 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 दो इंच से भी छोटे छोटे टुकड़ों में कर लिया। अब ये जो हमारा पूरा का पूरा रिफ्यूज है जिसको हमने बहुत ही माहीन कर लिया है, जो एकदम एकदम बहुत ही चूरे टाइप का हो गया है, इसको फिर मिक्स करते हैं सीवेज से या स्लज से या नाइट सॉइल से। फिर वही सीवेज मतलब क्या, वेस्ट वाटर जिसमें एक्सक्रीटा नहीं हो, एक्सक्रीटा होता है, स्लज वेस्ट वाटर जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है, नाइट सॉइल एक्सक्रीटा। तो हमने रिफ्यूज को सीवेज, स्लज या नाइट सॉइल के साथ एक रोटेटिंग मशीन में डालते हैं और अच्छा घुमा घुमा के घुमा घुमा के उसको अच्छी तरह से इंक्यूबेट कर लेते हैं। ठीक, उसके बाद ये कितना, ये सब चीज होने में लगभग कितनी देर लगती है, करीब छह हफ्ते का समय लगता है मैकेनिकल composting को कंप्लीट होने में। उसके बाद आपको बढ़िया सी खाद मिल जाएगी। ये कहाँ पे इस्तेमाल की जाती है, तो हॉलैंड, जर्मनी, स्विट्जरलैंड, इन जगहों पे मैकेनिकल composting का इस्तेमाल होता है। तो ये याद रखना कि मैकेनिकल composting मुख्यतः हॉलैंड, जर्मनी या स्विट्जरलैंड वगैरह में होती है। तो मैकेनिकल composting में क्या किया, जो भी सैल्वेजेबल मटेरियल था, निकालने लायक चीजें जैसे कि बोन्स, मेटल्स, ग्लास, इनको हमने रिफ्यूज से निकाल के पहले तो अलग कर लिया। ठीक है, उसके बाद बढ़िया कंप्रेसर में डाल के, मशीन में डाल के हमने उसको छोटे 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 टुकड़ों में पूरा का पूरा कर लिया। एकदम महीन रिफ्यूज, एकदम बारीक तरह से रिफ्यूज को तैयार कर लिया। ठीक है, उसके बाद ये जो बारीक रिफ्यूज हमारा पूरा तैयार हुआ था उसको हमने सीवेज, स्लज या नाइट सॉइल के साथ मिलाया, एक रोटेटिंग मशीन में डाला, उसके बाद उसको इंक्यूबेट करते रहे। छह हफ्ते के अंदर हमको पूरा का पूरा कंपोस्ट मिलके तैयार हो जाता है। तो इसको भी वैसे याद रखेंगे, सी फॉर composting, सी से बन जाएगा सिक्स और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स वीक। ठीक है, वहां पे सिक्स मंथ था, यहाँ पे सिक्स वीक है, बस इतना कम समय लगा ना। कम समय क्यों लगा, क्योंकि जो नॉर्मली क्या होता है, हमने बस गड्ढा खोद के चीजें डाल दी, अब उनको बड़े बड़े टुकड़े, छोटे छोटे टुकड़े, ये सब कुछ है, उनको डिकम्पोज होने में बहुत समय लगेगा। जबकि यहाँ क्या किया, बड़े टुकड़े को छोटे ही नहीं, छोड़े ही नहीं हमने, सबको छोटा छोटा करके डाला है, तो छह महीने नहीं छह हफ्ते में ही काम हो जाता है अपना। समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको composting में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम में तो यार पटकी क्वेश्चन है, कभी कभी आता है कि शॉर्ट नोट बता दो composting क्या होता है, कभी कभी आता है। ठीक है, उसके बाद वाइवा की अगर मैं बात करूं तो वाइवा में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, पहला तो composting क्या होती है तो बता देना, रिफ्यूज और नाइट सॉइल को एक साथ इंटीग्रेट करके जब हटाते हैं। दूसरी चीज, इसके मेथड्स के नाम बताओ, तो इंदौर मेथड और एनरोब और बेंगलोर मेथड। और एक और वाइवा का क्वेश्चन, कौन सी एरोबिक होती है, कौन सी एनारोबिक होती है इंदौर और बेंगलोर में से, इस पे भी वाइवा में पूछा जाता है। ठीक, उसके बाद आपको स्टेप्स कई बार पूछ ली जाती हैं कि बताओ कैसे बनाओगे, और उसमें भी वाइवा का सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि प्रपोर्शन बता दो, नाइट सॉइल कितनी और रिफ्यूज कितना दो, थ्री टू वन का प्रपोर्शन। और वाइवा का एक और क्वेश्चन, टॉप मोस्ट लेयर का की और लोअर मोस्ट लेयर का की, तो टॉप मोस्ट और लोअर मोस्ट दोनों ही रिफ्यूज की होनी चाहिए। ठीक, वाइवा में अगली चीज पूछी जाती है, हाँ ठीक है, अब होता क्या है ये सब तो हमने खोद के सब डाल के पूरा ढक के बढ़िया तैयार कर, होता क्या है तो आपको समझाते आना चाहिए कि हीट प्रोड्यूस होगी, रिफ्यूज और नाइट सॉइल को डिकम्पोज करेगी, पैथोजेनिक और पैरासिटिक ऑर्गेनिज्म को हीट जो होगी पूरी तरह से नष्ट कर देगी, और आखिरी में ऑर्गेनिक मैटर जो होगा उसको बैक्टीरिया ब्रेक करेंगे और ह्यूमस लाइक मटेरियल बनाएंगे जिसको कंपोस्ट कहते हैं। ये समझाते आना चाहिए, ठीक, क्योंकि वाइवा में पूछते हैं। और वाइवा में एक और चीज पूछते हैं, कितनी हीट प्रोड्यूस होती है, तो करीब साठ डिग्री की हीट प्रोड्यूस होती है। ठीक, तो ये तो हो गया आपका वाइवा का क्वेश्चन। कभी-कभी वाइवा में पूछ लेते हैं कि mechanicalcomposting क्या होती है, तो समझा देना, पटकी है, तो या कभी बहुत अच्छा जब वाइवा जा रहा है तब पूछ सकते हैं। ठीक है, अब फिर तो उसमें आप बाहर चले जाओगे तो बहुत कुछ है, वर्मी composting क्या होती है ये भी पूछ सकते हैं, बहुत कुछ पूछ सकते हैं। वर्मी composting में वो हम जब केचुए एचुए डालते हैं ना, वो सब वाली होती है, उतना मत घुसो, अभी हम PSM में ही रहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका composting के वाइवा के। अब आते हैं एमसीक्यूज पे। तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे ना नोट्स में या स्लाइड्स में, वो सारे हमारे एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू मेरे को ये मिला था कि भाई क्या ये सेफ मेथड होती है? नहीं होती है, मगर सॉइल बिल्डिंग के लिए हाँ ये अच्छी होती है। कब अच्छी है ये? जब किसी के पास लैंड अवेलेबल है तब ये बहुत अच्छी है। इनफैक्ट आपको एमसीक्यू में ये भी आ सकता है कि एनारोबिक कौन सी होती है, एरोबिक कौन सी होती है, तो ये पता होना चाहिए। ठीक, उसके बाद एमसीक्यू में आपको आ सकता है कितना प्रपोर्शन होना चाहिए, तो थ्री इज टू वन का प्रपोर्शन होना चाहिए रिफ्यूज और नाइट सॉइल का। ठीक, बाय प्रोडक्ट क्या होते हैं इस पे आपको एमसीक्यू बन सकता है, और कितनी हीट प्रोड्यूस होती है इस पे भी आपको एमसीक्यू बन सकता है। ठीक, उसके अलावा एमसीक्यू में एक और चीज आपसे पूछी जा सकती है, that is कितने समय में नॉर्मली, तो करीब छह हफ्ते में, कौन सी छह महीने में कौन सी नॉर्मल वाली composting, जबकि जो मैकेनिकल वाली है वो करीब छह हफ्ते में। ठीक है, तो इतनी चीजें हैं जो आपको composting के अंदर पता ही होनी चाहिए। Thank you.